Hi guys, ये देवांग महेश्वरी दिस साइड. आज की वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे दो स्टॉक क्वेरीज की जो हमें लास्ट यूट्यूब वीडियो के कमेंट्स में आए थे। उसके बाद हम मार्केट में क्या हुआ, मार्केट में की न्यूज़ क्या है वो बात करेंगे। एंड थर्ड पार्ट में हम बात करेंगे पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के, क्योंकि निफ्टी पीएसई अपने ऑल टाइम हाई के बहुत पास में है। ऐसे समय पे आपको जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस है उसमें थोड़ा स्टॉक के चार्ट्स को और फंडामेंटली स्टडी करना चाहिए कि क्या यहाँ पे कुछ अच्छे ट्रिगर्स हो सकते हैं आगे बढ़ने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले स्टॉक्स की क्वेरीज। हम आज कवर करेंगे Apar Industries और रेणुका शुगर। ये है आपके सामने Apar Industries स्टॉक जो है ओवरऑल एक काफ़ी अच्छे ट्रेंड में है। अगर हम यहाँ से देखें जून 2022 से तो stock 1 2 3 4 5 6 7 8 नाइन्थ मंथ तक एक सिंगल साइड अप ट्रेंड में चलते जा रहा है। करेंटली अगर हम एक फ्रेश पोजीशन के हिसाब से Apar Industries में बात करें तो यहाँ पे आपको थोड़ा अब केयरफुल रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि एक बहुत ही सॉलिड रन शॉर्ट टर्म में हमें देखने को मिला था और लॉन्ग रन में भी यानी कि मंथली चार्ट में भी पिछले 8-9 महीने से कंटिन्यूस अपमूव चल रहा है। हमें रिसेंटली में यहाँ 45% तक का अपमूव मिला था। इसके बाद एक थोड़ा कंसोलिडेशन फेज का हमको यहाँ पे वेट करना चाहिए। ओके, कि स्टॉक कंसोलिडेट हो, एक अच्छा कंसोलिडेशन हमें जब मिलता है उसके बाद हमें यहाँ पर स्टॉक पे कुछ करना चाहिए, क्योंकि शॉर्टर टर्म में स्टॉक जो है वो एक्सटेंडेड है। सेकेंड स्टॉक की बात करते हैं रेणुका शुगर। शुगर स्टॉक्स में कल काफ़ी अच्छा रन आया था और उसके बाद काफ़ी लोगों की क्वेरीज आने लगी कि सर रेणुका शुगर में क्या करें या दूसरे शुगर स्टॉक्स में किस तरीके से हमको अभी मूव करना चाहिए। अब देखिए रेणुका शुगर्स का वीकली चार्ट है ये। अगर हम इस वीकली चार्ट को देखें तो स्टॉक एक अपवर्ड चैनल में मूव कर रहा था यहाँ पर। ओके, यहाँ पे एक अपवर्ड चैनल में स्टॉक ने मूवमेंट दिया था। नीचे की साइड आपको सपोर्ट जोन्स मिलेंगे, मल्टीपल टच पॉइंट्स, ऊपर की साइड आपको रेजिस्टेंस जोन मिलेगा और फाइनली यहाँ पर ये अपवर्ड चैनल का ब्रेकडाउन हुआ था। ओके, अब ये अपवर्ड चैनल का ब्रेकडाउन क्या बता रहा है कि यहाँ पे जो स्टॉक का ट्रेंड था वो नीचे की साइड चला गया है फॉर द मोमेंट. अब हमें यहाँ पर कोई भी ट्रेड लेने के पहले ये level which is around 69 levels, 70 levels, इसके ब्रेकआउट का वेट करना चाहिए, क्योंकि जब स्टॉक इसके ऊपर ब्रेक होगा तभी वहां पर वापस से एक अच्छे अपमूव आने के चांसेस है। उससे पहले स्टॉक जो करेंटली है वो एक डाउन ट्रेंड में है। हर दिन के डेली मूवमेंट से हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा व्यू चेंज नहीं करने चाहिए। आपका जो एक व्यू है वो पहले आप हायर टाइम फ्रेम में बनाइए और समझिए कि क्या ओवरऑल स्टॉक में रहा है, क्योंकि डाउन ट्रेंड में भी अच्छे अच्छे अपमूव आएंगे। जैसे कि कल हम देखें तो 7% का अपमूव था, उसके पहले 5% का अपमूव था और आज देखें तो 5% फिर माइनस हो गया। इसलिए एक रेजिस्टेंस सपोर्ट्स पे पहले वर्क करिए, ट्रेंड को समझिए और उसके बाद डेली वेट, डेली मूवमेंट्स को वेट दीजिए।
अब बात करते हैं मार्केट्स में। देखिए स्मॉल कैप्स और मिड कैप्स में पिछले तीन सेशन से एक अच्छी तेजी आई थी, फॉलोअप मूव्स भी हमको काफ़ी सारे स्टॉक्स में दिख रहे थे। आज यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग एक्टिविटी हुई है, बट अगर हम निफ्टी देखें तो निफ्टी ने अभी तक अपनी कुछ ऐसी ट्रेंड पिकअप नहीं करी है और एक कंप्लीट बेरिश इनगल्फिंग हमको निफ्टी में आज देखने को मिली है। But small caps mid caps अभी कंपेरेटिवली पिछले सात दिन से छः दिन से आउट परफॉर्म कर रहे हैं निफ्टी को। अलग-अलग इंडाइसेस की बात करें अगर आज हम, तो सारे इंडाइसेस में ही लगभग सेलिंग हमको देखने को मिली है। अगर हम एफएमसीजी सेक्टर देखें तो ये वन परसेंट तक गया है, आईटी सेक्टर 1.08%। और आईटी में हमने पहले भी बात करी थी कि आईटी सेक्टर ना मैं अभी बुलिश हूँ ना मुझे बेरिश लगता है, ये सिर्फ एक साइडवेज जोन में मूव कर रहा है एक अपवर्ड चैनल में। तो यहाँ पर थोड़ा और वेट करने की ज़रूरत है अभी भी कुछ पर्टिकुलर डायरेक्शन डिसाइड करने के लिए। पीएसयू बैंक्स में देखिए आज तो 1.13% का प्रॉफिट बुकिंग आया है। पिछले 4-5 सेशन में इंडेक्स काफ़ी अच्छा मूव हुआ है, 6 7 8 परसेंट का मूव दिया था, तो थोड़ी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग एक्सपेक्टेड थी कि आ सकती है। निफ्टी ऑटो एक फुल रिवर्सल हुआ है। ऑटो सेगमेंट में कुछ ऐसे खास फॉलोअप मूव्स नहीं दिख रहे हैं, दो दिन तीन दिन आते हैं फिर वहां से रिवर्सल हो जाता है। तो ये करेंटली ऐसा सेक्टर है जहाँ पे थोड़ा सा आपको कॉशियस रहना चाहिए, अलोकेशन कम रखना चाहिए जब तक ये अच्छा एक ओवरऑल इंडेक्स लेवल पे ब्रेकआउट नहीं दे देता है। इंफ्रास्ट्रक्चर में आज हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली क्योंकि पिछले तीन चार सेशन से इंफ्रास्ट्रक्चर में भी तेजी थी, तीन परसेंट साढ़े तीन परसेंट का मूव सिंगल साइड आया था, तो यहाँ पे भी आज हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो स्मॉल कैप्स मिड कैप्स मुझे प्रॉफिट बुकिंग आज जो हुई वो अभी तक सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग ही लगती है। देखते हैं आने वाले सेशंस में क्या वीकनेस कंटिन्यू रहती है या यहाँ से जो भी सप्लाई आता है वो एब्जॉर्ब होता है और मार्केट अपने रन को कंटिन्यू करता है ऊपर की साइड। बात करें अगर हम एडवांस डिक्लाइन रेशो का, तो आज का एडवांस डिक्लाइन रेशो रहा है 0.67, यानी कि आज ओवरऑल जो बियर्स थे वो अच्छी फोर्स में थे। F I I D I का डेटा है वो बात करें तो एफ I I ने आज नेट सेलिंग करी है, 561 करोड़ की नेट सेलिंग है और डी I I ने 42 करोड़ की नेट बाइंग करी है। एफ I I कल के सेशन की बात करें तो खूब बाइंग थी, हो सकता है आज उसी चीज़ की थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे भी हमको देखने को मिली है। चलिए अब हम बात करते हैं अपने तीसरे सेगमेंट पे, पीएसई यानी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस में ओवरऑल क्या हो रहा है और आपको यहाँ पे कौन-कौन से स्टॉक्स पे थोड़ा स्टडी करने की जरूरत है। यह है आपकी स्क्रीन पर निफ्टी पीएसई यानी कि निफ्टी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस का मंथली चार्ट। ध्यान से देखिए ओवर द ईयर्स क्या हुआ है। यहाँ पर एक काफी सॉलिड जो रन था जहां पे बहुत मल्टीबैगर्स बने थे पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज से, वो बने थे 2003 से 7 के बुल रन में, जहां पे इंडेक्स देखे हम अगर तो इंडेक्स ही 5 टाइम्स हो गया था। बट उसके बाद, उसके बाद ये इंडेक्स में अभी तक कुछ नहीं हुआ है। जहां था 2007 में आज भी ऑलमोस्ट उसके पास में ही है। और अभी ये इंडेक्स ऐसी जगह है जहां पे हमें 16 इयर्स का ब्रेकआउट दिख सकता है। यहाँ पे देखिए एक अच्छा रेजिस्टेंस इस लेवल से था, स्टॉक ने फिर आया, फिर यहाँ से रिजेक्शन हो गया, फिर यहाँ आया, फिर रिजेक्शन, फिर यहाँ आया, फिर रिजेक्शन, और अभी अच्छा कंसोलिडेशन हो रहा है जो कि इस इंडेक्स, इस रेजिस्टेंस के पास में हो रहा है और यहाँ से एक ब्रेकआउट की तरफ इंडेक्स बढ़ रहा है। अगर हमें मंथली लेवल पे एक अच्छी क्लोजिंग मिल जाती है इसके ऊपर, इंडेक्स लेवल पे 4678 के ऊपर, यानी कि यहाँ से 2-3% और ऊपर हमें क्लोजिंग मिल जाती है, तो ये एक कंफर्म्ड ब्रेकआउट होगा। और अगर ऐसा होता है तो आपके रडार में पीएसई कंपनीज होनी चाहिए, क्योंकि वहां पर वापस से एक अच्छी तेजी दिख सकती है। अब हम और बात करते हैं कि निफ्टी पीएसई में कौन-कौन सी स्टॉक्स है। अगर यहाँ पे आप देखें तो ये है निफ्टी पीएसई इंडेक्स, 20 स्टॉक्स है इस इंडेक्स में, पर्टिकुलरली डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स को बिलोंग करते हैं। ऑयल गैस कंज्यूमेबल फ्यूल्स में 40% का वेट है, पावर में 30%, कैपिटल गुड्स में 11% का, फाइनेंशियल सर्विसेज में देखें तो 8%, मेटल्स माइनिंग 3.5%, कंज्यूमर सर्विसेज 3.4 और अदर सर्विसेज 3% का। तो इतने सारे सेक्टर्स हैं जो निफ्टी पीएसई में कवर हो रहे हैं, यानी कि इन सब सेक्टर्स की पब्लिक सेक्टर की कंपनीज वो सब यहाँ पे आ जाती है। अब बात करें हम यहाँ पर कौन-कौन सी टॉप वेट की कंपनीज है। सबसे पहले आती है एनटीपीसी, जिसका 15% तक का वेट है, पावर ग्रिड 13% तक का वेट, ये दोनों पावर सेक्टर को बिलोंग करते हैं। Okay, then oil and natural gas corporation ONGC का 10%, coal India again power sector आ गया 8%, भारत इलेक्ट्रिकल्स एक तरीके से डिफेंस में आ गया 6%, BPCL 6, Indian oil corporation 6, GAIL 6%, HAL defence 4%, IRCTC 3.4%। यानी कि इसमें पावर सेक्टर जो है वो मेजोरिटी कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है। एंड सेकेंड जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे कि ONGC, BPCL, ये इस स्टॉक में आ रहे हैं, इस इंडेक्स में आ रहे हैं। चलिए बात करते हैं अब हम कुछ स्टॉक्स की, जैसे कि NTPC, power grid, ONGC। देखते हैं इन स्टॉक्स में क्या हो रहा है, क्योंकि सबसे बड़े वेट इनके ही है। तो अगर ये आगे जाएंगे तो ऑटोमेटिकली ही यहाँ पर पूरे इंडेक्स का ब्रेकआउट हो जाएगा और जो सेकंड लेवल, सेकंड कैटेगरी है इन स्टॉक्स की, वो भी फिर आगे की साइड मूवमेंट और तेज़ी उनमें भी दिखेगी। तो ये है एनटीपीसी। देखिए अच्छी तेज़ी जैसे कि हमने देखा 2003 से 7 में थी, उसके बाद यहाँ पर कुछ नहीं हुआ। अब यहाँ पर करंटली अगर हम देखें तो एक 3-4 महीने का कंसोलिडेशन चल रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट हमको यहाँ पर दिख सकता है अराउंड 183 लेवल्स के ऊपर का। साथ में दूसरी कंपनीज है जैसे कि पावर ग्रिड की बात करें तो ये एक इंटरेस्टिंग ब्रेकआउट पॉइंट के पास में है। ये है पावर ग्रिड का वीकली चार्ट। यहाँ पे देखिए मल्टीपल टाइम रिजेक्शन हमको देखने को मिला है इस पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन से, यहाँ से, यहाँ से ये थर्ड हो गया एंड नीचे की साइड ये एक अच्छा सपोर्ट जोन है।
वाइडर ट्रेंड देखिए, हम मंथली जोन पे जाते हैं। मंथली में अगर हम देखें तो एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पे हो गया है पावर ग्रिड में। 2007 की ये ट्रेंड लाइन थी जिसका ब्रेकआउट हो गया। यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस, यहाँ पे फिर रेजिस्टेंस और यहाँ पे कुछ हमें ये ब्रेकआउट देखने को मिला और इसके बाद ओवरऑल पावर ग्रिड जो है वो साइडवेज जोन में चला गया, यानी कि 2021 नवंबर से एक साइडवेज मोमेंटम में चल रहा है और अब ऐसा लग रहा है यहाँ से ये जो रेंज है इसका ब्रेकआउट हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर एक अच्छी trade from a short term perspective भी बनेगी अगर हम 230 के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग क्लोज मिलता है। देखिए आज भी इसने क्रॉस करने की कोशिश तो करी थी ये अपवर्ड ट्रेंड लाइन, बट यहाँ पे जो क्लोजिंग है वो क्लोजिंग हमें अच्छी नहीं मिली है, एक फुल रिट्रेसमेंट हुआ है। तो अब हमें इस लेवल का वेट करना है यहाँ पर एक शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए, वो है 230 लेवल्स का। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं ओएनजीसी की। ओएनजीसी की अगर हम बात करें तो ओएनजीसी करंटली एक अपवर्ड चैनल में फ्लो कर रहा है। ओके, आते हैं हम डेली चार्ट पे और क्लियरली दिखेगा ये एक अपवर्ड चैनल है जहाँ पे ऊपर की साइड हमको रेजिस्टेंस मिल रहा है और नीचे की साइड हमको यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। तो अगर हमें इस पर्टिकुलर अपसाइड ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ पर एक तेज़ी हमको दिख सकती है जो है लेवल 162 163 के ऊपर। ओके, तो इन स्टॉक्स पे आपकी नज़र होनी चाहिए। इनके अलावा जो स्टॉक्स है जो आप और एनालिसिस कर सकते हैं वो है GAIL India limited, Hindustan aeronautics limited. GAIL India में भी गैस रिलेटेड सेक्टर अगर आप देखेंगे, हमने एक वीडियो भी बनाया था उस पर पिछले मार्केट अपडेट के वीडियो में, जहाँ पे हमने M G L, I G L, GAIL इन सब के बारे में डिस्कशन भी करा था। तो सारे स्टॉक्स जो है ना ये पीएससी के, ये बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट में है, तो आपको यहाँ पे इनको अपनी वॉच लिस्ट में रखना चाहिए और देखना चाहिए कि अगर यहाँ पे फर्दर ब्रेकआउट्स होते हैं तो आप इस सेक्टर को मिस नहीं कर सकते हैं। बहुत समय बाद कुछ तेज़ी यहाँ पे आएगी तो एक अच्छी तेज़ी जो है वो यहाँ पे मिल सकती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करिए और मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। Thank you watching. C A Devang Maheshwari.